Alright aspirants, welcome back to our YouTube channel. Myself Anurag and you are watching UNleash RBI. So guys, note making जो है बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल टॉपिक है हमारी प्रिपरेशन से रिलेटेड, और यहीं पर बहुत सारे एस्पिरेंट्स कंफ्यूज रहते हैं कि किस तरह से हमें इफेक्टिव Note making करनी है। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम इसी प्रॉब्लम पर बात करेंगे और डिस्कस करेंगे किस तरह से आप इफेक्टिव Note making कर सकते हैं। सो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले डिस्कस करते हैं कुछ कॉमन डाउट्स के बारे में। तो जो सबसे पहला कॉमन डाउट रहता है एस्पिरेंट्स के अंदर, क्या हम बुक्स में ही अपने नोट्स बना सकते हैं? सो गाइस, जैसा कि हम जानते हैं कि हमारा जो RBI Grade B exam है, इससे रिलेटेड RBI ने जो बुक्स रिकमेंड करी हैं बहुत ही ज़्यादा बल्कि रहती हैं, और इन बल्कि बुक्स में अगर हम अपने नोट्स को बनाएंगे और एग्ज़ाम के टाइम पे अगर हमें रिवीजन करना होगा तो उस समय अगर हम इन बल्कि बुक्स से रिवाइज़ करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा हेक्टिक रहेगा, हमें बहुत ज़्यादा टेंशन होगी, और अगर हमें टेंशन हुई तो हम डिस्टर्ब हो जाएंगे और एग्ज़ाम टाइम पे हमारी जो परफॉर्मेंस है वो डाउन हो जाएगी। सो, आपको क्या करना है, अपने सेल्फ नोट्स बनाने हैं गाइस। Now guys, बात करते हैं about the second doubt, should I make notes in my own language. So guys, आपको जो नोट्स हैं अपनी लैंग्वेज में ही बनाने हैं, बट आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है। जो सबसे पहला पॉइंट है कि आपको अपने नोट्स में इंक्लूड करने हैं कीवर्ड्स, और जो दूसरा पॉइंट है डैट आपके जो नोट्स हैं उसका मीनिंग जो है वो कॉन्सेप्ट से डिफरेंट नहीं होना चाहिए, सेम होना चाहिए। एंड जो थर्ड डाउट रहता है स्टूडेंट्स का कि हमारे ऑनलाइन नोट्स ज़्यादा बेस्ट रहते हैं या फिर ऑफलाइन नोट्स। सो इस पर्टिकुलर डाउट को मैं अपकमिंग पीपीटी में कवर करूंगा। Now guys, as all we know that notes plays a important role in our preparation, और अगर हमारे नोट्स अट्रैक्टिव और इफेक्टिव नहीं होंगे तो हम उन्हें लॉन्ग टाइम तक रिटेन नहीं कर पाएंगे। और जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे नोट्स ही हमारी प्रिपरेशन के एंड तक की, जब तक हमारा सिलेक्शन नहीं हो जाता, बहुत हेल्प करते हैं। तो हमें अपने नोट्स को बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव और इफेक्टिव बनाना पड़ेगा। और फॉर मेकिंग इफेक्टिव नोट्स हम क्या करेंगे, हम यूज़ करेंगे कलर्स का। अब कलर्स की बात करें तो साइंटिफिकली जो वार्म कलर्स होते हैं लाइक रेड एंड येलो, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट करते हैं हमारे ब्रेन पे, और इनसे हमारी जो ब्रेन की रिटेनिंग पावर है वो इंक्रीज़ होती है। तो हमें बेसिकली फोर कलर्स का यूज़ करना है अपने Note making में, जिसमें सबसे पहले आप रेड कलर का यूज़ करें just for your important keywords, उनको राइट डाउन करने में, एंड येलो कलर का यूज़ करें आप हाईलाइट करने के लिए जो इम्पोर्टेंट लाइन हो गई, और ब्लू एंड ब्लैक कलर में आप बॉडी या फिर हेडिंग लिख सकते हैं। So this is about the colour scheme for your note making. अब बात करते हैं how to make notes. तो गाइज, जब हम बात करते हैं अबाउट Note making तो आपकी Note making डायरेक्टली डिपेंड करती है आपके स्टडी पैटर्न पर। तो गाइज, स्टडी पैटर्न को समझते हैं with the help of an example. So let us suppose आपने डिसाइड करा कि मुझे फाइनेंस एंड मैनेजमेंट का सब्जेक्ट आज स्टडी करना है, और जितना भी टाइम आप डेडिकेट करना चाह रहे हैं एफएम के सब्जेक्ट को, उसको आपको तीन स्लॉट में डिवाइड करना है, that is slot one, slot two and slot three.
और स्लॉट वन में आपको क्या करना है, let us suppose कि आपने डिसाइड करा कि आज मैं फाइनेंशियल सिस्टम को कवर करूँगा। सो फाइनेंशियल सिस्टम में what is financial system, क्या कंपोनेंट्स हैं, what are roles and what its importance, ये सारे टॉपिक्स हैं, आपने इनको स्टडी करा। So this would be gone in slot one. तो स्लॉट वन में हम सिर्फ न्यू टॉपिक्स को पढ़ते हैं, न्यू कॉन्सेप्ट्स को पढ़ते हैं, और जब आपका पर्टिकुलर टॉपिक कवर हो जाए, जब आपका फाइनेंशियल सिस्टम कवर हो जाए, तो आपको बाइंड अप करना है, अपने टेबल और चेयर से उठ जाना है और जा कर के किसी एक शांत सी प्लेस पे बैठना है जहाँ कोई भी डिस्टर्बेंस ना हो। और जब आप शांत सी प्लेस पे बैठते हैं तो आपका स्लॉट टू स्टार्ट हो जाता है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, जो भी आपने स्लॉट वन में स्टडी करा था उनके बीच में आपको कनेक्शन बिल्ड करना है, विजुअलाइजेशन करनी है पर्टिकुलर टॉपिक्स के बारे में कि किस तरह से चीज़ें ड्राइव हुई हैं और किस तरह से जो कनेक्शंस हैं वो आपस में बिल्ड हो सकते हैं। जब आपकी कनेक्शन बिल्डिंग कंप्लीट हो जाए तब आपको अपने लैपटॉप को पिक करना है और जो भी आपने अभी तक पढ़ा है उसकी एक ब्रीफ समरी आपको अपने नोटपैड पर टाइप करनी है। अब यहाँ पर टाइपिंग पर मैं इन्फ्लुएंस इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि as all we know that हमारा जो RBI grade B exam है उसके फेज़ टू में जो डिस्क्रिप्टिव आंसर राइटिंग है वो आपको टाइप करनी होगी। तो अगर आप अभी से हैबिट में इस चीज़ को बिल्डअप कर लेंगे तो that would be beneficial for your exam. So slot two में जब आप समरी अपनी कंप्लीट कर लेते हैं, आफ्टर that आपको अपनी समरी को चेक करना है विद your source और कुछ जो करेक्शंस हैं आप उन्हें कंप्लीट कर लें। Then बात आती है अबाउट द स्लॉट थ्री। तो स्लॉट थ्री में आपने जो प्रीवियस डे में पढ़ा है उसका रिवीजन करना है। So this is about the pattern of study. अब बात करते हैं कि आपको जो Note making है किस तरह से करनी है। सो गाइस, Note making की बात करें तो अभी तक हम ओल्ड स्कूल टेक्निक्स को यूज़ करते आए थे, जिसमें हम बेसिकली uh, क्या करते थे, टेक्स्ट बुक को अपने सामने रखते थे एंड जस्ट uh, हम क्या करते थे, पैराग्राफ को रीड करा, उसे इंटरप्रेट करा अपनी लैंग्वेज में एंड Note making कर ली। और टिल the exam हमारे पास बल्क्स ऑफ नोट्स रहते थे और उन्हीं से हम रिवाइज़ करके अपने एग्ज़ाम को देने जाते थे। बट रिवीजन करते वक्त हम प्रॉपरली कंप्लीट रिवाइज नहीं कर पाते थे। और when you are preparing for exam like RBI grade B, तो यहाँ पर आप एग्ज़ाम से पहले जितना रिलैक्स रहेंगे, जितना लाइट फील करेंगे, जितना कम आपके पास रिवीजन करने के लिए कंटेंट होगा, उतना ही आप इफेक्टिव परफॉर्मेंस देंगे अपने एग्ज़ाम में। सो, आपको क्या करना है, इसके लिए Note making को थ्री स्टेजेस में ब्रेक डाउन करना है, जैसे stage one, stage two and stage three. अब बात करते हैं कि स्टेज वन में आपको किस तरह से Note making करनी है। तो स्टेज वन में जो आपकी Note making होगी that is a comprehensive note making. जो आपने अभी समरी टाइप करी थी अपने फाइनेंशियल सिस्टम की, वही आपके कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स हो गए करेक्शन के बाद।
जो प्रॉपर आपकी फाइनल समरी होगी, that would be your comprehensive notes. So ये जो कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स आपने बनाए, ये आपने फर्स्ट टाइम रीड करने के बाद प्रॉपर अंडरस्टैंड कर लिया था, उसके बाद आपने कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स को कंप्लीट करा। तो ये जो कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स होंगे ये आपके हंड्रेड परसेंट होंगे ऑफ your topic. जैसा कि मैंने बताया कि कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स बहुत ही ज़्यादा बल्कि नोट्स होते हैं, इनसे आप रिविज़न नहीं कर पाएंगे। तो अब आपको शिफ्ट करना है टुवर्ड्स द स्टेज टू, और स्टेज टू में आपको क्या करना है, अपने कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स से चीज़ों को एक्सट्रैक्ट करना है और आपको एक्सट्रैक्टेड नोट्स बनाने हैं after the completion of your syllabus. और ये जो नोट्स होंगे ये आपके फिफ्टी परसेंट होंगे of your comprehensive notes. So guys, अगर आपके कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स हंड्रेड, वन थाउजेंड पेजेस के थे तो अब आपके एक्सट्रैक्टेड नोट्स जो हैं वो फाइव हंड्रेड पेजेस के बचे, बट अभी भी they are बल्कि, बहुत ही ज़्यादा बल्कि है, फाइव हंड्रेड पेजेस से आप रिवीजन नहीं कर पाएंगे। सो आपको इन्हें और कंसोलिडेट करना पड़ेगा। सो फॉर that आपको स्टेज थ्री की तरफ आना पड़ेगा और यहाँ पर ये जो Note making होगी ये आपको एग्ज़ाम से टू मंथ्स पहले ही बनानी होगी। और इन Note making में आप क्या करेंगे, बेसिकली आप माइंड मैप्स को क्रिएट करेंगे, चीट शीट्स बनाएंगे, ट्रिक्स क्रिएट करेंगे, जिसके थ्रू आप जो भी चीज़ें भूल रहे हैं, जो बेसिक पॉइंट्स आप कई बार भूल जाते हैं एग्ज़ाम में या फिर आंसर करते टाइम, उन चीज़ों को आपको इन माइंड मैप्स, ट्रिक्स और चीट शीट में नोट डाउन करना है। और ये आपका टेन परसेंट होगा of your comprehensive notes. So अगर आपके जो कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स अगर वन थाउजेंड पेजेस के थे तो अब वो आपके कंसोलिडेट होके हंड्रेड पेजेस में आ जाएंगे। और क्योंकि ये माइंड मैप और ट्रिक्स होंगी तो बहुत ही ज़्यादा बल्कि नहीं रहेगा, आपको बहुत लाइट फील होगा और बहुत ईजिली आप प्रॉपरली रिवीजन कर पाएंगे अपने पूरे सब्जेक्ट का। This is about the stages of note making. तो गाइस अब डिस्कस करते हैं कि आपको ऑनलाइन नोट्स बनाने चाहिए या फिर ऑफलाइन नोट्स बनाने चाहिए। सो ऑनलाइन नोट्स की जो प्रेफरेंस है वो मैं इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि as all we know that हमें अपने आंसर्स को एग्जाम में टाइप करना है। सो अगर हम अभी से हैबिट को बिल्ड करेंगे, ऑनलाइन Note making करेंगे, तो हमारी हैबिट जो है वो बिल्ड हो जाएगी। और जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे माइंड का जो सबसे प्यारा फीचर होता है that is habit. और अभी तक हमारी हैबिट है पेन और कॉपी से अपने नोट्स को बनाने की। और जब हम एग्ज़ाम में जब टाइप करने जाते हैं तो हमारे जो माइंड है वो सिस्टम पर टाइप करते हुए प्रॉपर वे में थिंक नहीं कर पाता है और हमें बहुत ही ज़्यादा टाइम लगता है कंसंट्रेशन बिल्ड करने में। सो, इस प्रॉब्लम के सल्यूशन के लिए आपको ऑनलाइन Note making पर ही शिफ्ट होना पड़ेगा, जिससे आपकी हैबिट पड़ जाएगी कि आप जब टाइप कर रहे हो तो आपके माइंड में थॉट्स आ रहे हैं, आपके माइंड में प्रॉपरली जो आप जो चीज़ लिखना चाह रहे हो वो सारी चीज़ें कवर हो रही हैं। अगर आपको फिज़िकल फॉर्म के नोट्स बनाने हैं तो मैंने जितने भी पॉइंट्स आपको बताए हैं अबाउट the Note making, किस तरह से कलर्स का यूज़ करना है, आप ऑफलाइन फिज़िकल फॉर्म में यूज़ करें।
और जो भी स्टेजेस मैंने बताई हैं Note making की, उनको आप फिजिकल फॉर्म में फॉलो करें, that would also be the best note making. तो that's all for today. I hope आज की इस वीडियो के सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। अगर Note making से रिलेटेड कोई भी डाउट्स आपके माइंड में है तो मेक श्योर करें आप उसे कमेंट बॉक्स में मेंशन करें and we will answer it. So guys, like this video and share it with your friends who are preparing for RBI Grade B exam, and please subscribe to our channel और कोई भी वीडियो मिस ना हो इसलिए बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। और अगर आपको rbi grade B से रिलेटेड कोई भी मटेरियल चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर विजिट करें, हम वहाँ पर रेगुलर अपडेट करते रहते हैं। और मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and जय हिंद।